वर्ल्ड कप के 45 मुकाबले होने के बाद जो है आप जो है चार टीमें जो सेमीफाइनल में जो है वो क्वालिफाई कर चुकी है, फाइनली जो है वो तैयार हो गई है, जिसमें से सभी टीमों ने जो है लगभग लगभग जो है नौ मुकाबले खेल लिए हैं और जो नौ मुकाबले खेलने थे, भारत और नीदरलैंड की टीम आज अपना आखिरी लीग फेस का मुकाबला खेलेगी। भारत वैसे भी क्वालिफाई है, हारे या जीते उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो पहले नंबर की टीम जो है वो भारत है, जिसमें आठ में से सोलह अंक है। साउथ अफ्रीका दूसरे नंबर की टीम है, सात जीत चौदह अंक। ऑस्ट्रेलिया की बात करें तो ऑस्ट्रेलिया तीसरे नंबर की टीम है, जिन्होंने नौ मैचों में सात जीत के साथ चौदह अंक प्राप्त की हैं। और जो चौथी पाकिस्तान और न्यूजीलैंड में से एक टीम होनी थी, वो न्यूजीलैंड की टीम है, जिन्होंने पाँच मुकाबले जीते हैं और दस अंक प्राप्त करे हैं, चार हार इनके पास हैं। तो भारत, साउथ अफ्रीका, ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड, इन टीमों के बीच में जो है चार जो है सेमीफाइनल खेले जाएँगे, दो मैच खेले जाएँगे चार टीमों के के सामने। तो सबसे पहले मैं आपको पहला सेमीफाइनल जो खेला जाएगा नंबर एक, नंबर चार, यानी नंबर एक पे भारत है, नंबर चार पे न्यूजीलैंड है। तो पहला सेमीफाइनल खेला जाएगा, ये खेला जाएगा मुंबई के वानखेड़े स्टेडियम में। दूसरा सेमीफाइनल जो खेला जाएगा वो खेला जाएगा साउथ अफ्रीका वर्सेस ऑस्ट्रेलिया के बीच ईडन गार्डन में। यह मुकाबला 16 तारीख को खेला जाएगा और इन दोनों की में से जो भी जीतता है और इन दोनों में से जो भी जीतता है पहले और दूसरे सेमीफाइनल में से, वो सीधा जो है 19 तारीख को नरेंद्र मोदी स्टेडियम अहमदाबाद में जो है वो फाइनल खेलेगा, जो वर्ल्ड कप का जो है फाइनल होगा और इसी के सर पे ताज सजेगा जो मैच जीतेगा।